बात करते हैं mithun rashi की। जो mithun rashi के जातक हैं, अगर आज आप किसी प्रकार का निवेश करते हैं तो उसके लिए आज का दिन आपके लिए अच्छा है। कोई बड़े पैमाने पर जो आपका चिर प्रतीक्षित योजना है वह संपन्न होगा और आपकी योजनाओं से बड़ा लाभ मिलेगा। आपकी कार्य क्षमता में वृद्धि होगी, इफिशियंसी बढ़ेगी। अगर आप कंसंट्रेट होकर किसी भी कार्य को करते हैं तो उसमें बड़ी सफलता मिलेगी, आपका मान सम्मान बढ़ेगा, साहित्य के क्षेत्र से लाभ मिलेगा, आप पुरस्कृत हो सकते हैं। थोड़ा सा चोट चपेट लग सकता है तो गाड़ी तेज गति की चलाने से परहेज करें। कृषि भूमि खरीद सकते हैं। बच्चों की टेरिटरी में दखल अंदाजी न करें। पत्नी को नौकरी मिलेगी, दाम्पत्य जीवन बहुत ही अच्छा होगा। यदि आपके घर में कोई बुजुर्ग व्यक्ति है तो उसके स्वास्थ्य में सुधार होगा। न्यायालय में अगर कोई भी वाद विवाद चल रहा हो तो आपके पक्ष में होगा। सावधानी क्या बरतनी है, अपने वाणी पर नियंत्रण रखें। उपाय क्या करना है, भगवान श्री गणेश जी की आराधना करना आपके लिए अच्छा रहेगा। शुभ अंक है नौ, शुभ रंग है हरा, लक मीटर है आठ। हरे कृष्णा। कर्पूर गौरम करुणावतारम संसार सारम भुजगेंद्रहारम सदा वसंतम हृदयारविंदे भवम भवानी सहितम नमामि। नमस्कार, मैं हूं ज्योतिषाचार्य डॉक्टर अरविंद त्रिपाठी। आप देख रहे हैं भाग्य गुरु कार्यक्रम। भाग्य गुरु कार्यक्रम में आपका बहुत बहुत स्वागत है। आज हम आपसे बात करेंगे कि पंचांग की क्या स्थिति है, सूर्योदय कब होगा, सूर्यास्त कब होगा, चंद्रोदय कब होगा, चंद्रास्त कब होगा, राहु काल कब है, दिशाशूल कब है, कौन सा योग है, कौन सा करण है, कौन सा तिथि है, दिशाशूल कब है, शुभ मुहूर्त कब है, राहु काल कब है, सारी बात आपको विस्तार से बताऊंगा। बात करेंगे महामंत्र के कि महामंत्र का जप कैसे करेंगे, जप करने से आपको क्या फायदा मिलेगा। इसके बाद बात करेंगे बारह राशियों के बारे में कि आज की बारह राशियों की क्या स्थिति है, किसको आयात निर्यात से धन मिलेगा, कौन वैज्ञानिक बनेगा, कौन पुलिस सेवा में जाएगा, कौन भारतीय प्रशासनिक सेवा में जाएगा, कौन साहित्यकार बनेगा, कौन ग्रंथकार बनेगा, कौन खेल के क्षेत्र में जाएगा, ये सारी बात हम आपको बताएंगे। किस अंक के प्रयोग करने से आपका भाग्योदय होगा, किस रंग के प्रयोग करने से आपको बड़ी सफलता मिलेगी, सावधानी क्या बरतनी, उपाय क्या करना है, गुरु के नुस्खे भी बताऊंगा, दर्शकों के प्रश्नों का उत्तर भी दूंगा, आज जिनका जन्मदिन उनके भी बारे में बताऊंगा। आप देखते रहिए भाग्य गुरु कार्यक्रम। आइए बात करते हैं आज के पंचांग की। आज है 20 सितंबर 2024, दिन है शुक्रवार, तृतीया तिथि है, अश्विनी नक्षत्र है, सूर्योदय हो चुका है सवेरे छह बज के बारह मिनट पर, सूर्यास्त होगा शाम को छह बज के सोलह मिनट पर। वणिज करण है, चंद्रमा रहेगा मेष राशि में, शुभ मुहूर्त है प्रातः ग्यारह बज के पचास मिनट से लेकर दोपहर बारह बज के अड़तीस मिनट तक रहेगा। राहु काल है प्रातः दस बज के तैंतालीस मिनट से लेकर दोपहर बारह बज के चौदह मिनट तक रहेगा और पश्चिम दिशा का दिशाशूल है।
आज आपको एक बात का ध्यान रखना है कि चंद्रमा है मेष राशि में। जब चंद्रमा मेष राशि में होता है तो व्यक्ति काफ़ी आगे बढ़ता है, प्रगति करता है और अपनी महत्वाकांक्षाओं को कार्य रूप में परिणत करना होता है। आज का दिन आपके लिए काफ़ी महत्वपूर्ण है। दूसरी बात ये ध्यान रखना है कि आज आपको राहु काल में कोई भी कार्य नहीं करना है। दिशाशूल में यात्रा करने से बचें। अगर यात्रा छोटी दूरी की है तो दही, गुड़ और केसर का तिलक लगा के यात्रा करें, आपके लिए यात्रा सुभद हो जाएगा। अब आइए हम बात करते हैं आज के महामंत्र की। आज का महामंत्र है ओम द्राम द्रीम द्रौम सह शुक्राय नमः। यह जो महामंत्र है दैत्य गुरु शुक्राचार्य के लिए है। शुक्राचार्य खास तौर से दैत्यों के गुरु हैं और शुक्र ग्रह के मजबूत होने से व्यक्ति के जीवन में सुख, समृद्धि, ऐश्वर्य, विलासिता, कूटनीति, राजनीति उसके लाइफ में काफ़ी अच्छा रहता है। अगर शुक्र ग्रह खराब है तो संतान होने में दिक्कत, पत्नी सुख में दिक्कत, दाम्पत्य जीवन खराब, धन की स्थिति में संघर्ष, बहुत सारी दिक्कतों का सामना करना पड़ता है। तो कुंडली में शुक्र ग्रह का अच्छा होना बहुत जरूरी है। तो शुक्र ग्रह को मजबूत करने के लिए आप इस महामंत्र का जप करें, कम से कम एक माला तीन माला आप जप करें नियमित, तो आपके लिए ये ग्रह अच्छा हो जाएगा। अब।